तो सबसे पहले नया साल का बहुत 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 बदा ही है आप सभी को तो चलिए अभी बात करते है टेक नियोजी का दोस्तो अगर आप चाहो तो आप अपनी वाट्साप से अपनी बैंक अकाउन का बैलेंस पता कर सकते हैं कैसा लगा बहुत आच्छा ट्रीक है इस वीडि आपको open कर लेता हूँ 3 double option में जाता हूँ उसके बाद payment section जो है यहाँ पर मैंने click कर देता हूँ देने के बाद दोस्तो उपर में option नीचे add payment method में click करना तुन्नों में से किदर भी आप क्लिक कर सकता है तो जैसे उपर में क्लिक करता है यहाँ पे दुनिया का जितना सारा बैंक है ओपन हो जाएगा इनमें से आप अपने बैंक को ढून लीजिए अगर नहीं मिल दा है तो उपर में search बार है वहाँ पर जाकर search कर सकता है जैसे कि मेरा bank है axis bank है मैंने यहाँ पर search करूँ है axis बोलके तो यहाँ पर axis bank आ गया उसमें click करता हूँ यहाँ पर बोलेगा verify your phone number तो यहाँ पर अपना numbers हो जाएका और verify करने के लिए बोलेगा तो यहाँ पर दोस्तो देख सकता है मेरे verify हो चुका है यहाँ आ चुका है उपर में axis bank और उपर से bank से message भी आ चुका है उसको नीचे done button आपको मिलेगा done में click कर दीजिए तो यहाँ पर आपना bank जो है बोले तो bank account यहाँ से connect हो गया दोस्तो उसके बाद यहाँ बोलेगा now you can receive or send money from whatsapp बोले का आ गया और अपनी account का चार्ट डिजिन मिलेगा तो नीचे आपको done button में click कर देना देने के बाद दोस्तो अभी आपको क्या खाना पड़ेगा आपना bank balance चेक करने के लिए आपको थोड़ा नीचे आना पड़ेगा नीचे आपको account नमा सो हो जागा देखिए लास्ट चार्ट डिजिए वहाँ पर click कर दीजिए और यहाँ पर मिलेगा आपको bank balance account balance तो यहाँ पर आपनो click कर देना देने के बाद दोस्तो यहाँ पर आपना जो UPI pin है यहाँ पर input करना पड़ेगा तो मैं छुपा के इसको डाल देता हूँ अब local मैं नहीं दिखा सकता हूँ क्योंकि यह बहुत secret pin होता है तो जैसे मैंने यहाँ पर pin डाल चुका हूँ सब्सक्रा कर देना और हाँ अगर कुछ भी doubt है आप चाहते हो मेरे को पूछने के लिए तो Instagram में पूछ ले में और डायरेक्ली आंशार करने वालाओ तो आज के लिए यह इतना है मिलते हैं तो नेक्ट वीडियो जाबाद में तब तक के लिए बावाई